जय हिंद दोस्तों, मैं हूं अनूप और आप सब लोग देख रहे हैं ग्लोबल कॉन्फ्लिक्ट। दोस्तों, चाइना द्वारा एक डेंजरियस मूव करते हुए समुंदर के अंदर अपना 7000 टन भारी भरकम न्यूक्लियर पावर अटैक सबमरीन को तैनात कर दिया गया है। दोस्तों, चाइना की तरफ से ये मूव इंडियन ओशन के क्वाड के एक्सरसाइज को देखते हुए किया गया है। पर दोस्तों, इस मूव को न्यूट्रलाइज करने के लिए अमेरिका के द्वारा भी तैयारी कर लिया गया है और अमेरिका इसे Counter करने के लिए अपना Counter स्ट्रेटेजी के तहत जहाजों का नया तैनाती शुरू कर दिया है। दोस्तों, आज के वीडियो के पहले हिस्से में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि चाइना के न्यूक्लियर पावर अटैक सबमरीन को Counter करने के लिए अमेरिका के द्वारा क्या नया तैनाती किया गया है, जबकि वीडियो के दूसरे हिस्से में मैं आप लोगों को F-35 के बारे में बताऊंगा और क्यों Middle East में F-35 को Israel के अलावा और कोई देश इस्तेमाल नहीं कर सकता है उसके बारे में बताऊंगा। और दोस्तों, डिटेल में जानने के लिए वीडियो के आखिर तक बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। दोस्तों, साउथ चाइना सी के अंदर टेंशन के दरमियान अब चाइना की तरफ से एक खतरनाक मूव करते हुए अपने type 93 nuclear power attack submarine को समुद्र के अंदर तैनात किया गया है। 7000 टन भारी इन सबमरीनों में 22 टॉर्पेडो के आकार के हथियारों को लगाया जा सकता है। इवन इसके अलावा इन सबमरीनों के कुछ वर्जनों में वर्टिकल लॉन्चिंग सिस्टमों को भी लगाया गया है, जो YJ-12, YJ-82, YJ-8 और CJ-10 जैसे मिसाइलों को लॉन्च कर सकता है। दोस्तों, 110 मीटर लंबा और 11 मीटर चौड़ा सबमरीनों का आकार इतना बड़ा है कि इसमें आसानी से नॉइज रिडक्शन इक्विपमेंटों को भी लगाया जा सकता है और इसके वजह से माना जा रहा है कि इसके आधुनिक वर्जनों को थोड़ा और स्टेल्थी भी बनाया गया है। और चाइना की तरफ से ये तैनाती मलाबार एक्सरसाइज के दरमियान किया गया, तो इसलिए अंदाजा ये भी लगाया जा रहा है कि चाइना कोई बड़े हरकत करने की तरफ भी आगे बढ़ सकता है। इसके अलावा US के इंटरनल रिपोर्ट के मुताबिक इन जहाजों के साथ पॉलिटिकल अधिकारियों का भी तैनाती किया गया है। दोस्तों, आपके जानकारी के लिए बता दूं कि कम्युनिस्ट आर्मी में कमिसार बोल के एक पॉलिटिकल पद भी होता है जो पूरा ग्रुप को हेड भी करता है और ये पॉलिटिकल अधिकारियों का तैनाती होता है। दोस्तों, इस तरीके का तैनाती और इस तरीके का अधिकारियों का काम कम्युनिस्ट पार्टी के लीडरशिप के प्रोपागेंडा को आगे बढ़ाना होता है और साथ ही साथ पार्टी के हिसाब से ग्रुप को चलाना होता है। दोस्तों, एक तरफ जहां पे चाइना द्वारा इस तरीके का तैनाती किया जा रहा है, तो दूसरे तरफ अमेरिका भी चाइना को कुचलने के लिए पूरा पूरी तैयार हो गया है। आपके जानकारी के लिए बता दूं कि हाल ही में चाइना की तरफ से घोषणा किया गया है कि चाइना अब दुनिया के सबसे बड़ा नेवी है। 2020 के चाइनीज डेटा के मुताबिक चाइनीज नेवी के पास करीबन 350 जहाज है, जिनमें करीबन 130 जहाज बड़े आकार के और मेजर जहाज है। जबकि चाइना के डेटा के मुताबिक 2020 में अमेरिका के पास यही जहाजों का संख्या सिर्फ 293 है। पर एक तरफ जहां पे चाइना अपने जहाजों का संख्या बढ़ा रहा है, तो दूसरी तरफ अमेरिका के खिलाफ तैनाती भी कर रहा है। अमेरिका को इस चीज के बारे में भनक तो पहले से ही लग गया था और इसी वजह से सालों पहले अमेरिका द्वारा पैसिफिक कमांड को इंडो पैसिफिक कमांड और इंडियन ओशन और पैसिफिक ओशन में बड़े देशों को मिला के क्वाड जैसे ऑर्गेनाइजेशन का गठन करने का बात भी कहा गया। पर चाइना की तरफ से जब महामारी के आड़ में साउथ चाइना सी के अंदर और पैसिफिक ओशन के अंदर अपने दबदबा बढ़ाने का प्रयास किया गया, तो अमेरिका की तरफ से इस प्रयास को कुचलने के लिए भी तैयारी कर लिया गया है। हाल ही में फ्रीडम ऑफ नेविगेशन को बढ़ावा देने के लिए अमेरिका की तरफ से जहां पे अपने जहाजों का तैनाती बढ़ाया गया है, वहीं पे अपने एलाई देशों को प्रोटेक्ट करने के लिए अमेरिका अपने बहरी बेड़े को भी पैसिफिक ओशन में और ज्यादा मजबूत कर रहा है। China Pacific Ocean, Indian Ocean और साउथ चाइना सी के ऊपर अपना अकेले का दबदबा चाहता है। इवन इस एरिया में जो देश है उनके जहाजों को भी यहाँ से गुजरने के दरमियान चाइना बाधा पैदा करने का कोशिश करता है और इसे ही रोकने के लिए हाल ही में अब अमेरिका की तरफ से अपने कुछ बम वर्षक जहाजों का भी तैनाती साउथ चाइना सी के नजदीक किया गया। दोस्तों, सुनने को आ रहा है कि अमेरिका द्वारा अपने सुपरसोनिक बॉम्बरों का तैनाती साउथ चाइना सी के नजदीक किया गया है और इन जहाजों के द्वारा अब साउथ चाइना सी के अंदर पेट्रोलिंग और नेविगेशन भी किया जा रहा है। हाल ही में यह भी सुनने को आया है कि इन जहाजों में से कुछ जहाज चाइना के क्षेत्र के अंदर भी घुसा था और उसके बाद चाइना की तरफ से अपने दो एयरक्राफ्टों को तैनात भी किया गया है ताकि इन जहाजों को रोका जा पाए। पर इसके अलावा खतरनाक बात तो ये भी है कि ताइवान के एफ सिक्सटीन गायब हो जाने के बाद चाइना की तरफ से ताइवान के क्षेत्र के अंदर भी घुसपैठ करने का प्रयास किया जा रहा है। अमेरिका इन सब घटनाओं को देखते हुए ही चाइना को कुचलने के लिए अपना तैनाती बढ़ा रहा है। साथ ही साथ अपने एयरक्राफ्ट कैरियर स्ट्राइक ग्रुप और बम वर्षक जहाजों का तैनाती को मजबूत करने के साथ साथ अपने एलाइज के साथ एक्सरसाइज और एलाइज के प्रोटेक्शन के लिए भी अपना तैनाती को बढ़ा रहा है। दोस्तों, अमेरिका के सबसे बड़ा फ्लीट मतलब सेवन फ्लीट को जहां पे जापान में तैनात किया गया है, वहीं पे इंडो पैसिफिक कमांड के तरफ से हाल ही में यह भी जानकारी दिया गया है कि इंडियन ओशन और पैसिफिक ओशन में अमेरिका द्वारा अन्य एलाई को भी ढूंढा जा रहा है जहां पे ऐसे तैनाती किया जा सके। वैसे तो ऑफिशियली कोई ऐसा जानकारी नहीं दिया गया है, लेकिन कुछ अनऑफिशियल सोर्सेस के द्वारा बताया जा रहा है कि अमेरिका सिंगापुर और इंडिया जैसे देशों में भी ऐसे ही तैनाती के लिए खोजबीन चला रहा है, लेकिन इंडिया के लिए शायद ये मुश्किल हो जाए, पर सिंगापुर जैसे देश में अमेरिका अब अपना दूसरा बड़ा बहरी बेड़ा को तैनात कर सकता है। दोस्तों, अब चलिए जानते हैं कि Middle East में Israel के अलावा और किसी देश को क्यों F-35 नहीं मिल सकता। दोस्तों, हाल ही में आप लोग सुने होंगे कि Israel के बाद UAE को F-35 बेचने के लिए डोनाल्ड ट्रंप के तरफ से परमिशन दिया गया है और एक 23 बिलियन डॉलर के डील के ऊपर भी अप्रूवल दिया गया है, जिसके तहत F-35 के अलावा Reaper ड्रोन और air-to-air missiles के अलावा एयर टू ग्राउंड जैसे हथियारों का सप्लाई भी UAE को किया जाएगा। पर अब सुनने को आ रहा है कि अमेरिका में इसके खिलाफ अलग अलग रेजोल्यूशन लाया जा रहा है ताकि डोनाल्ड ट्रंप के इस अप्रूवल को रद्द किया जा पाए। Reuters के एक रिपोर्ट के मुताबिक डेमोक्रेट के दो सेनेटर Bob Menendez और, और Chris Murphy के अलावा रिपब्लिकन के एक सेनेटर Rand Paul के तरफ से भी चार अलग अलग रेजोल्यूशन को लाया गया है ताकि डोनाल्ड ट्रंप के तरफ से जो 23 बिलियन डॉलर के हथियारों के बिक्री को लेके परमिशन दिया गया है उसे डिसअप्रूव किया जा पाए। दोस्तों, इस रिपोर्ट में यह भी बताया गया है कि डेमोक्रेट के सेनेटर Chris Murphy के तरफ से यह भी बताया गया है कि UAE द्वारा हथियारों के बिक्री को लेके जो टर्म्स एंड कंडीशन है उसे भी वायलेट किया गया है। साथ ही साथ उनके तरफ से यह भी कहा गया है कि UAE और Israel के रिश्ते को नॉर्मलाइज करने के पक्ष में वो है, लेकिन जिस तरीके का हथियारों की बिक्री का परमिशन दिया गया है, इससे उन्हें यह भी आशंका है कि Middle East के अंदर हथियारों के रेस बढ़ सकता है। इवन कुछ एक्सपर्टों के तरफ से यह भी कहा जा रहा है कि UAE को इस तरीके का हथियारों के सप्लाई के बाद Middle East के कुछ अन्य देशों के तरफ से भी ऐसे हथियारों को खरीदने के तरफ आगे बढ़ा जा सकता है। इवन अगर अमेरिका द्वारा हथियारों का सप्लाई उन्हें नहीं किया जाता है तो उनके द्वारा दूसरे देशों से भी घातक हथियार परचेस करने के तरफ आगे बढ़ा जा सकता है। ये एक तरीके से Middle East के अंदर हथियारों के रेस को बढ़ोतरी देगा। दोस्तों, आपके जानकारी के लिए बता दूं कि प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप के तरफ से जब UAE को हथियार बेचने का परमिशन दिया गया था तो उसे अपोज Israel के तरफ से भी किया गया था, खास करके F-35 जैसे एडवांस फाइटर एयरक्राफ्ट के बिक्री को लेके। पर डोनाल्ड ट्रंप के तरफ से Israel को मनाने के लिए काफी ज्यादा प्रयास भी किया गया है और कुछ टर्म्स एंड कंडीशन के साथ इन हथियारों में कुछ बदलाव भी किया गया है। पर अब प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप के चुनाव हारने के बाद और सत्ता से बाहर जाने के बाद अंदाजा ये भी लगाया जा रहा है कि आने वाले समय में जो बाइडेन आने के बाद शायद इस हथियार के बिक्री के ऊपर प्रतिबंध भी लगाया जाए और UAE को शायद ये हथियार मिलने से मुश्किलें हो जाए। दोस्तों, इससे ये भी अंदाजा आप लगा सकते हैं कि आने वाले समय में जो एक्सपेक्ट किया जा रहा था कि Israel के अलावा भी Middle East में UAE द्वारा F-35 जैसे फाइटर एयरक्राफ्टों को ऑपरेट किया जाएगा, वो शायद कुछ सालों तक संभव ना हो पाए या फिर हो भी तो ऐसे लिमिटेड तरीके से हो जो Israel को चुनौती ना दे पाए या फिर जो एक तरीके से ना के बराबर हो। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो उसे लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।